धन 13 का पर्व कार्तिक माह के किश्ण पक्ष की त्रयोदसी को मनाया जाता है और इस दिन खरिदारी करना सबसे ज़्यादा सूमाना जाता है वैसे तो हिंदू धर्म की अगर हम मानेताओं की माने तो इस दिन खरिदारी से धन सम्रिद्धी बढ़ती है और धन तेरस पर कुबेर देव की पूजा भी करनी चाहिए क्योंकि पौरानिक कथा के अनुसार कार्तिक माहके कृष्ण पक्ष की त्रियोदसी पर ही धन अंतरी अम्रित कलस लेकर प्रकट हुए थे और तभी से धन तेरस पर बरतन खरिदने की प्रमपरा चलिया रही है तो धन तेरस पर कौन सी बस्तू खरिदना सबसे सुभ होता है जीवन में खुजियां बढ़ाता है देखे दीपक के बिना दिपावली की कलपना भी नहीं की जा सकती और धन तेरस पर धेर सारे छोटे छोटे दीपक खरिदिये मिट्टी के तीन बड़े दीपक भी जरूर खरिदिये इसका प्रियोग आप दीपावली की पूजा में कीजिएगा एक बड़ा मुख्य दीपक होगा जो मा लक्षमी को समर्पित होगा दूसरा बड़ा सरसों के तेल का दीपक मा काली के लिए और जबकि तीसरा बड़ा जो दीपक है वो तिर्चा करके सरसों के तेल दीपक के उपर रखा जाएगा ताकि उसमें रात भर काजल बन सके और यही काजल आपको सुरक्षा कबर्ज देगा तो कलस और धक्कन सर्फोस जिसको कहते हैं देखिए यह आपके लिए बहुत आवस्यक है क्योंकि आप अगर धातु का कलस चाहते हैं तो बैठाना तो वह भगवान की मूर्ती की पूजा होगी तो ऐसे में उनके लिए नई मूर्ती भी धन तेरस के दिन ही खई लेना चाहिए क्योंकि धन के लिए मालक्षमी और बुद्धी के लिए भगवान गनेश की उपासना करने का विधान है तो धन तेरस के दिन मालक्षमी और गनेश जी क मूर्टियां इसी दिन खड़ी जाती है और जब आप मूर्टि खड़ दें तो विशेस बातों का ध्यान रखें भगवान गनेश की जो सूड़ है वो बाई हाथ की तरफ होगा गनेश जी का जो बाई हाथ है न उदर होगा और लक्षमी जी जो होंगी वो गुलाबी कमल के प मुद्रा में हो सांत मुद्रा में हो उपर की ओर नहीं देखे बलकि ऐसे देखे कि नीचे निगाहें हो और ये बिलकुल आपके घर में बरकत देने वाला निगाह होना चाहिए तो जितना ज्यादा खुस मिजात चहरा लेंगे उतना ही अच्छा चुकि दीपावली के दिन से नया बही खाता का सुरुआत होता है इसलिए धनते रस के दिन अगर आप ब्यापारी हैं तो बही खाता यानि की कलम और आपका जो खाता है डायरी जिसको कहते हैं वो जरूर ले आईए और इसकी पूजा आप दीपावली की पूजा में करेंगे तो इस दिन किया गया ब अमाम वस्तूओं को खरीदेंगे धनते रस पर सभी वस्तूओं को आप इसी दिन लक्षमी जगाएंगे धनते रस के दिन जागरित करेंगे जब आप धनवंत्री जी महराज और कुवेर जी महराज की पूजा करेंगे उसी समय सभी वस्तूओं में लक्षमी को जगाना वो नकात्मक उड़जाओं से बचाता है और लक्षमी को बुलाता है तो ये दीपावली की पूजा में सबसे एहम भूमी का निभाएगा सरसो पान का पत्ता इसके बिना तो पूजा ही अधूरा है पान का पत्ता और गुलाब की पंखुरी जब आप मा लक्षमी के चर्णों में रख देंगे तो जीवन में स्री बढ़ेगा धन बढ़ेगा यस बढ़ेगा और सुपाड़ी जो भगवान गनेश का प्रतीक मानकर हम पूजा करते हैं जब आप कलस अस्थापित करेंगे दिपावली के दिन तो उसमें आपको सिक्का और सुपाड़ी डालना होता है सा क्योंकि धान लाने से सुख बढ़ता है समरिद्धी बढ़ता है और धान का मालक्षमी से सीधा संबंध है तो आपको धन तेरस पर थोड़ा ही सही 50-50 ग्राम का पैकेट भी धान का मिलता है मार्केट में आप उसको भी ले सकते हैं एक नारियल जरूर ले आईएगा और यह दिन ला सकते हैं फल में कम सकम पांस्तर का फल हो उसमें पानी वाला जो सिंखारा होता है वो जरूर लीजिएगा अब इस दिन जैसे कि बहुत साई लोग धनतेरस के दिन वाहन खरीदते हैं अपना घर करेश्टी कराते हैं जोईलरी खरीदते हैं सोने चांदी के बरतन खर पूरे साल जीवन में खुषियों और आनंद को भरता है आपको चीनी के खिलों मार्केट में जहां पर आप खील बता से ख़एगे वहां पर मिल जाएगा क्योंकि मालक्षमी की पूजा में खील और बता से और चीनी के खिलों ने यह तीनों का बहुत महत्तु है इससे घर और घर भड़ने का मत्तव होता है पूरा साल आप धन ढाने से भर्पूर रहेंगे आपके घर में खुषियां भरी रहेगी चांदी का सिक्षा वैसे तो हर कोई हर साल ख़ड़ना नहीं जाता तो आप ऐसे में पुराना सिक्षा भी दोकर उसको फृस करके यूज कर सकते है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यूज जरूर करना है अर्पिज जरूर करना है तो बरतन आप चुकि धनमंतरी जी जो है वो कलस लेकर प्रकट हुए थे समुद्र बंथन से तो जो बरतन आप खई दिएका धनतेरस पर खाली बरतन घर मतलेगा आप चमच इस अहीं चमच में खर ले आते हैं तो मालक्षमी चली आती है और नई जारू का परियोग तो आपको करना है लेकिन जो पुरानी जारू है भी मत फिक किएगा इसको दीपावली के अगले दिन सुभर जब आप दरिता को बाहर भगाएंगे और लक्षमी को अंदर करेंगे तब इसका यूच जिन के बाद से जो संख है अगर आपके घर में है तो आवसकता नहीं है आप लंबे समय से चाह रहे हैं कि संख लाना है तो दीपावली की पूझा से सुरू कर दें लाल गुंजा यह तंत्र क्रियाओं में प्रियोग होता है और धन की देवी लक्षमी को आकरसित करता है त लिकिन बहतर होगा कि आप जो बनावा स्रियंत्र होता है उसको ना लेकर आप कागज वाला या फिर जो उकेरा होता है अंक वाला उसको लें क्योंकि उसमें गलती होने की गुंजा इस नहीं होती है और इन चीजों में अगर आप इस टाइप का लाते हैं थोड़ी बहुत से कम पांच कोड़ी जरूर खरिद कर लाइएगा और दीवाली के दिन इन कोड़ियों से बिसेश पूजा कीजेगा अगर आप विवाह होगा कर्जों से परिसान है तो कर्ज से मुक्ति मिलेगी और साथ ही जो गोमती चक्र है एक बिसेश प्रकार का पत्थर है जिसमें एक तरफ चक्र की आकरिती बनी होती है और यह कई रंगों में होता है सफेद रंग का जो गोमती चक्र है सबसे महत्पूर्ण है और यह एकदम से रतन की तरह अंगुठी में भी आप पहन सकते हैं गोमती चक्र जिस घर में होता है तंत्र क्रियाएं उस घर में असर नहीं करती और धन तेरस के दिन अगर आप पांच गोमती चक्र खरीद लेते हैं और दीपावली के दिन गोमती चक्र मालक्षमी को और पीत कर सिंदूर में रखकर इसको रख लेते हैं तो धन बढ़ता चला जाता है इसको धन के अस्थान पे ही रखा जाता है लाल और पीला कपड़ा जरूर लीजेगा एक तो लाल कपड़ा मालक्षमी के लिए और पीला कपड़ा गनेज जी के लिए आप चाहे तो सफेद कपड़ा भी ले सकते हैं और एक आसल ने लीजेगा जिस पर आप मूर्ती को अस्थापित करेंगे अगर आपके घर में नया प्रियोग किया जाता है तो लॉंग इलाची मां की पूजा में जरूर रखिएगा लॉंग आपके मुनो कामनाओं को पूर्ण करेगा और जो इलाची है वो खुजियों को बढ़ाएगा धनिया धनिया के बिना तो पूजा अधूरा है धनिया का सीधा संबंद मालक्षमी से ह तो जब आप धनियां खरीद कर लाएं तो धनियां के बहुत सारे चमतकारी परियोग होंगे ये भी हम आपको आगे चल कर बताएंगे आपके घर में अगर कपूर है तो लाने के अब सकता नहीं है नहीं है तो ले आईए कपूर और लॉंग जलाकर आप धन्तेरस से लेकर दीपावली तक आरती कीजेगा रोज साम में घी ले आईए क्योंकि आप कम से कम वैसे तो 14 दिये जलाया जाते हैं घी के लेकिन कम से कम 5 दिये जरूर जलाना है आपको दीपावली के दे और ये धन्तेरस से ही सुरू हो जाएगा जलाना तो घी आप ले आईए घर में अगर हैं पहले से तो लाने के आवा सकता नहीं है कमल का पुस्प जो कि मा लक्षमी को सबसे ज़्यादा पसंद है तो कमल का पुस्प जो है वो आपके जीवन में खुसियों को बढ़ाता है और इस दिन चुकी देखिए धन्तेरस के दिन 16 रिंगार का तौफा देना सुब माना जाता है महिलाओं को और लाल रंकी सारी पावली तक कभी भी ले आईएगा और गुलाब का इत्र भी खील बता से तो आपको खरिदना बहुत जरूरी है और साथ ही साथ धनियां खरिदने की परंपरा है क्योंकि पूजा में धनियां के बीच जब आप मान लक्षमी को और पित करते हैं तो लक्षमी स्थिर हो जात करना है तो आपके जीवन में खुसियां बढ़ेगी और जो हल्दी के गांठ है गांठ वाली हल्दी यानि सूखी हल्दी पीली वाली आपको पचास सो ग्राम ले आईए क्योंकि इसकी आवसकता आपको पढ़ेगी पूजा में अगर आप चांदी का स्वास्तिक अस्थाप अरपित कर ले जीवन में धन बढ़ता जाएगा कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी और आउला मालक्षमी की पूजा में आपको अरपित करना है क्योंकि स्रीहरी को भी ये पसंद है और आउला आपके जीवन के खुसियों को बढ़ाने की चाबी है तो आउला ले आईएगा अगर संबब हो तो नहीं तो बाद मिला सकते हैं और धान जरूर लाइएगा क्योंकि धान के परियोग से जीवन में खुसियों वापस आ जाती है तो इन छोटे छोटे चीजों को लाकर आप बहुत सारे जीवन की मुस्किलों से बच सकते हैं और कोई भी एक चीज आप इस सबसे बड़ा है सुमूर्थ और धनल आपके लिए धनतेरस के दिन महाउपाई भी किये जाते हैं तो महाउपाई क्या किये जाते हैं कैसे करें इसके बारे में जानेंगे लेकिन इस दिन गन्ना यानि एक मखाना और आप चाहें तो धागतू का हाथी या फिर कच्छुआ आप चांदी का भी लेकर आ सकते हैं छोटा सही सही पर ले आईए पूजा के घर में रखिए इस्तापित करके पूजा पाट करें और अनार जरूर लाइएगा अनार लाने से लक्ष्मी प्रस्ण रहती हैं खाईएगा तो हम आप से भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक